शराब नीति केस में 21 मार्च से जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से जुड़े दो मामलों पर सोमवार को दो अलग अलग कोर्ट में सुनवाई हुई। पहला मामला केजरीवाल की जेल से सरकारी आदेश के खिलाफ था। सुरजीत सिंह यादव ने पीआईएल दाखिल कर जेल से सरकारी आदेश देने पर रोक लगाने की मांग की थी। इस पर एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की बेंच ने सुनवाई करते हुए याचिका खारिज कर दी। दूसरा मामला केजरीवाल की रिमांड का है। एक अप्रैल को उनकी ईडी की रिमांड अब खत्म हो रही है। ईडी आज उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश करते हुए नजर आए। कोर्ट के बाहर केजरीवाल ने मीडिया से कहा कि ये जो कर रहे हैं ये देश के लिए अच्छा नहीं है। केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल भी कोर्ट में मौजूद हैं।